हाय फ्रेंड्स, आप सभी लोगों का मोस्ट वेलकम है हमारे चैनल इजी लर्निंग क्लासेस में। आज देखेंगे geography MCQ part number third, जो हमारे ज्योग्राफी का पार्ट वन एंड पार्ट टू का वीडियो नहीं देखे हैं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक दे दिए हैं, वहां से जाके लिंक में क्लिक करके सबसे पहले पार्ट वन और पार्ट टू का वीडियो देख लें, देन आप देखिएगा पार्ट थर्ड का वीडियो। बहुत ही शानदार जानदार मिलने वाला है आपको। जितने भी एमसीक्यू हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट आपके एग्जाम के लिए हैं, CTET, Jtet, अदर कोई भी एग्जाम्स के लिए। विश्व की सबसे ऊंची चोटी कौन सी, कौन सी विश्व की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? Mount Everest, Mount Elbrus, Mount Blanc, Mount Kosciuszko. बताना है कि विश्व की सबसे ऊंची चोटी, सबसे ऊंची मतलब कि सबसे ऊंचा जो चोटी मीन्स पीक हाईएस्ट जो है कौन सा है? Mount Everest, Mount Elbrus, Mount Blanc, Mount Kosciuszko. आप अपने कॉपी में चेक भी कर सकते हैं बीस क्वेश्चन में कितना है, ध्यान लीजिएगा। सबसे ऊंची चोटी, देखिए इसका करेक्ट आंसर होगा आपका माउंट एवरेस्ट। ध्यान दीजिएगा, जरा बताते हैं माउंट एवरेस्ट के बारे में। माउंट एवरेस्ट आपका नेपाल में स्थित है और इसकी ऊंचाई की बात किया जाए तो आठ हजार आठ सौ अड़तालीस मीटर। कितने हैं? आठ हजार आठ सौ अड़तालीस metre, eight thousand eight hundred forty eight metre Mount Everest की ऊंचाई है, जो कि नेपाल में, नेपाल देश के काठमांडू में स्थित है। आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। भारत में कौन सी नदी है जो विपरीत दिशा में बहती है, मतलब उल्टी बहती है? मतलब जितने भी नदियां हैं वो जिस दिशा में बहती है उसके अगेंस्ट बहती है। सब ध्यान दीजिएगा, पूरब दिशा में तो ये बहेगी पश्चिम से पूरब, ठीक है। देखिए कौन सी नदी है जो विपरीत दिशा में उल्टी बहती है। फर्स्ट देखिए नर्मदा, सेकेंड तापी यानी ताप्ती भी कहेंगे, उपयुक्त दोनों मीन्स वन और टू, और कावेरी। ध्यान दीजिएगा वो आपका विपरीत दिशा में बहने वाली नदी है, उसका नाम है नर्मदा और तापी, यानी कि यहाँ ऑप्शन नंबर थर्ड हो जाएगा यहाँ पे उपयुक्त दोनों। यहाँ कर लीजिएगा आप लोग माउंट एवरेस्ट को करेक्ट आंसर। अगर वीडियो आपको अच्छा लगे वीडियो को लाइक अवश्य करें, वीडियो को लास्ट तक वॉच करिएगा, बहुत कुछ फायदा मिलने वाला है। हर एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ताकि जितने भी एग्जामिनेशन एग्जामिनेशन आने वाले हैं सब एग्जाम में आपको कहीं न कहीं फायदा हो। माजुली द्वीप जो कि एक नदी द्वीप है, भारत में कौन सी नदी में है?
माजुली द्वीप बहुत इंपॉर्टेंट नदी द्वीप है, ध्यान दीजिएगा। फर्स्ट ऑप्शन देखिए है झेलम नदी, गंगा नदी, कृष्णा नदी, ब्रह्मपुत्र नदी। ध्यान दीजिएगा माजुली नदी जो है वो भारत में कौन सी नदी में है? देखिए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ब्रह्मपुत्र नदी। ये बताते हैं आपको कि ब्रह्मपुत्र नदी आखिर में है कहाँ। ब्रह्मपुत्र नदी आपको जो पड़ता है वो असम में पड़ता है। तो ये माजुली द्वीप कहाँ है आपका? असम में है, असम राज्य में है। मोस्ट इंपॉर्टेंट सब क्वेश्चंस हैं, देखिएगा माजुली से ब्रह्मपुत्र, माजुली ब्रह्मपुत्र नदी हो जाएगा। आइए देखते हैं पृथ्वी की सबसे आंतरिक परत मुख्यतः बनी है। आंतरिक मतलब वो होता है इंटरनल जो लेयर है वो किससे बना है। फर्स्ट देखिए ऑप्शन है सिलिका एवं लोहे से, सेकेंड देखिए ऑप्शन है निकिल एवं लोहे से, थर्ड ऑप्शन है निकिल एवं एलुमिना से, फोर्थ ऑप्शन है सिलिका एवं एलुमिना से। सबसे आंतरिक परत जो है वो बनी है, ध्यान दीजिएगा, नीलो। क्या रखिएगा, trick रखिएगा, याद रखिएगा, नीलो, नी से निकिल, लो से लोहे, तो बनी है निकिल एवं लोहे से। तो ऑप्शन नंबर टू यहाँ पे हो जाएगा करेक्ट आंसर। अगर बोलेगा सबसे आंतरिक परत नीलो, निकिल एवं लोहे से। आइए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव की ओर। भूपर्पटी में वह स्थान जहां से भूकंपी तरंगे आरंभ होती है उसे कहा जाता है। कहने का मतलब भूपर्पटी जो होता है भूकंपीय तरंगे आरंभ मतलब शुरुआत, स्टार्ट किस जगह से होता है वो बताना है आपको। फर्स्ट देखिए ऑप्शन आपका है अधिकेंद्र, सेकेंड देखिए ऑप्शन है क्रेटर, थर्ड ऑप्शन आपका है केंद्र और फोर्थ ऑप्शन है उद्गम केंद्र। बताइए करेक्ट इसका आंसर क्या होगा। ध्यान दीजिएगा जहां से भूकंपीय केंद्र आरंभ होती है उसको कहीं न कहीं कहते हैं सेंटर, और सेंटर को हिंदी में कहा जाता है केंद्र। यहाँ पे आपका option number third correct answer हो जाएगा। आइए हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स की ओर। निम्नलिखित में से कौन सी एक आकृति नदी के निक्षेपण कार्य का परिणाम है? फर्स्ट देखिए ऑप्शन है विसर्प, सेकंड ऑप्शन है बाढ़कृत मैदान, थर्ड ऑप्शन है चाप झील और फोर्थ ऑप्शन है जलप्रपात। क्या कहता है कि आकृति नदी विच निक्षेपण कार्य का परिणाम है। देखिए निक्षेपण कौन करेगा, जहां ज्यादा बाढ़ वगैरह मैदान होगा ना, वहां पे क्या होगा, एक आकृति निक्षेपण कार्य का बना देगी। तो निक्षेपण कार्य बनाने वाली जो होगी वो बाढ़ वगैरह। तो यहाँ पे ऑप्शन देखिए क्या बनता है, बाढ़कृत मैदान। तो ऑप्शन नंबर टू यहाँ पे हो जाएगा आपका करेक्ट आंसर, बाढ़कृत मैदान। आइए हम आते हैं क्वेश्चन नंबर टू की, क्वेश्चन नंबर सेवन की ओर। दुनिया की सबसे लंबी पर्वत श्रृंखला कौन सी है? हिमालय, रॉकी।
एंडीज, आल्पस। ध्यान दीजिए, दुनिया की सबसे लंबी पर्वत श्रृंखला जो आपका है वो ऑप्शन नंबर थर्ड यानी कि एंडीज है। अगर बात किया जाए एंडीज जो है किस महादेश में है, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका दक्षिण अमेरिका। ये उत्तर से दक्षिण की ओर ये फैला हुआ है। सबसे लंबी पर्वत श्रृंखला क्या हो जाएगा आपका? एंडीज। एंडीज जो क्या है, बहुत डीज है, मतलब डीजे टाइप में है, तो ये लंबी पर्वत श्रृंखला कहाँ पे हो जाएगा आपका? एंडीज में है। आइए हम आते हैं क्वेश्चन नंबर आपका एट की ओर पढ़ते हैं। वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, वीडियो का अच्छा आपको लग रहा है, क्वेश्चन याद हो रहा है, जो आपको अच्छा लगे क्वेश्चन लिख सकते हैं। क्वेश्चन नंबर एट की ओर बढ़ते हैं। जब कोई शिलाखंड दबाव व कठोरता के कारण परतदार सेल में बदल जाते हैं, उन्हें कहते हैं, उन्हें क्या कहा जाता है? अवसादी सेल, प्रारंभिक सेल, आग्नेय सेल, कायांतरित सेल। जब परतदार से बदल जाते हैं उन्हें क्या कहा जाता है? देखिए उन्हें कहा जाता है अवसादी सेल, यानी कि ऑप्शन नंबर वन हो जाएगा आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर। ध्यान दीजिए क्वेश्चन नंबर नाइन देखिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है, बहुत जानते भी होंगे बहुत लोग। किससे अंध, अंध मतलब अंधा, किससे अंध महाद्वीप कहा जाता है? अब देखिए जब महाद्वीप के बारे में बात कहा गया है, कुल मिला के विश्व में सात महाद्वीप हैं, उसका हम बताते हैं आपको। एशिया, अफ्रीका, उत्तरी अमेरिका, दक्षिणी अमेरिका, अंटार्कटिका, यूरोप और ऑस्ट्रेलिया। कुल मिला के सात आपका महाद्वीप हैं। तो उसमें कहा गया है किसे अंध महाद्वीप कहा जाता है। फर्स्ट देखिए ऑप्शन है एशिया, अफ्रीका, यूरोप, ऑस्ट्रेलिया। देखिए अंध महाद्वीप, अंध महाद्वीप के बारे में कहा जाएगा तो देखिए अंध अफ्री, जो क्या होगा अफ्री यानी कि फकरी, जो अफ्री रहेगा ना वही होगा अंध महाद्वीप। अफ्री मतलब क्या हो गया देखिए अफ्रीका, अंध से अफ्रीका हो जाएगा, यानी कि अ शुरू होता है अ से, देखिए अ से अंध, अ से अफ्रीका। किस महाद्वीप से पृथ्वी की तीनों अक्षांश रेखाएं कर्क रेखा, विषुवत रेखा वह मकर रेखा गुजरती है? देखिए मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन आपका है क्वेश्चन नंबर टेन आपका वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। कहता है कौन सा महाद्वीप पृथ्वी की तीनों अक्षांश रेखाएं कर्क रेखा भी, विषुवत रेखा व मकर रेखा गुजरती है? एशिया से, उत्तरी अमेरिका से, दक्षिणी अमेरिका से कि अफ्रीका से? ध्यान दीजिएगा जब तीनों अक्षांश रेखाएं के बारे में बात किया जाए तो वो अफ्रीका से गुजरती है। अक्षांश रेखा किससे गुजरती है? तीन जो है वो अफ्रीका, अफ्री लोग जो है यहाँ पे तीनों अक्षांश रेखाएं कर लेते हैं, कर्क, विषुवत, मकर। इसका अफ्री मतलब क्या हो गया देखिए अफ्रीका, यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन नंबर थर्ड आपका, तो ऑप्शन नंबर फोर्थ हो जाएगा करेक्ट आंसर।
क्वेश्चन इलेवन की बढ़ते हैं, किसे द्वीपीय महाद्वीप कहा जाता है? क्या बताएं कि द्वीपीय, द्वीपीय मतलब है दो तरह का महाद्वीप जो है किसे कहा जाता है। फर्स्ट देखिए ऑप्शन है अफ्रीका, सेकंड देखिए ऑप्शन है यूरोप, थर्ड देखिए दक्षिण अमेरिका, फोर्थ देखिए ऑप्शन है ऑस्ट्रेलिया। द्वीपीय जहां पे दो तरह का महाद्वीप के बारे में बात कहा जाए, देखिए द्वीपीय महाद्वीप कहा जाता है किसको? ऑस्ट्रेलिया। और ऑस्ट्रेलिया कहा जाए तो सबसे छोटा महाद्वीप के बारे में बात कहा जाए तो ऑस्ट्रेलिया है, और सबसे बड़ा महाद्वीप कहा जाए तो एशिया है। द्वीपीय महाद्वीप कहाँ है? जहां सबसे छोटा छोटा क्या है? ऑस्ट्रेलिया है। तो ऑप्शन नंबर फोर्थ यहाँ पे हो जाएगा आपका करेक्ट आंसर। पृथ्वी का ऐसा भाग जिसमें पर्यावरण के तीन घटक जल, वायु, भूमि मिले होते हैं उसे डैश कहते हैं, उसे क्या कहते हैं? वायुमंडल, जलमंडल, जैवमंडल, स्थलमंडल। क्या बताएं? देखिए पर्यावरण के तीनों घटक हैं, जल भी है, वायु भी, भूमि भी, मिल के क्या बनता है? देखिए वायु से वायु हो जाएगा, जल से जल हो जाएगा, भूमि से स्थल हो जाएगा, ये तीनों अकेला हो गया, मिल के बनते उसे कहते हैं जैवमंडल। यानी कि ऑप्शन नंबर थर्ड आपका यहाँ हो जाएगा करेक्ट आंसर। जैवमंडल कहते हैं जहां तीनों घटक होते हैं, जल भी, वायु भी, भूमि भी। आइए कुछ हटीन के बढ़ते हैं। बेरिंग जल मंडल मध्य पानी का संकरा भाग है जो जोड़ता है, किसे जोड़ता है? प्रशांत महासागर व अटलांटिक महासागर, अटलांटिक महासागर व हिंद महासागर, आर्कटिक महासागर व प्रशांत महासागर, हिंद महासागर व प्रशांत महासागर। बताना है कि बेरिंग जलमंडल मध्य पानी का संकरा मतलब छोटा भाग है वो जोड़ता है, वो देखिए जोड़ता है किसको? आप को जोड़ेगा वो आप। देखिए आ से हो गया आर्कटिक और प से हो गया प्रशांत महासागर। देखिए हम क्या बताएं ट्रिक देखिए आपको इसका, जब बोलेगा बेरिंग जलमंडल मध्य आपको याद रखना पड़ेगा ट्रिक आप, आ से आर्कटिक महासागर और प से प्रशांत महासागर, आने की ये भी जोड़ता है आर्कटिक महासागर व प्रशांत महासागर को जोड़ता है। आइए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 14 की ओर। हम 20 क्वेश्चन करवाएंगे इसमें। अगर वीडियो आपको अच्छा लग रहा है लाइक अवश्य करें, दूसरे को शेयर भी कर ताकि और भी जानकारी प्राप्त ज्योग्राफी का हो सके। अब समझ के आपको याद कीजिएगा, आपको याद रटने का आवश्यकता नहीं है। ओशियाना द्वीप महाद्वीप किसे कहा जाता है? क्या कहें? ओशियाना द्वीप महाद्वीप किसे कहा जाता है? फर्स्ट देखिए ऑप्शन है Europe, second Antarctica, third Australia, fourth देखिए आपका है एशिया। देखिए ओशियाना।
ओशियाना द्वीप कहाँ होगा? ओशियाना और ओ आ से क्या होता है? आ, आ से ओशियाना और आ से ओ आ ओ आ रखिएगा, ओशियाना द्वीप, आ से ऑस्ट्रेलिया, ओ से ओशियाना, आ से ऑस्ट्रेलिया। ओशियाना द्वीप कहाँ पे है? तो आपका ऑस्ट्रेलिया में। याद रखिए ट्रिक आपको ओ आ, आपको ट्रिक याद रखना है, ओ आ, ओ से ओशियाना और आ से ऑस्ट्रेलिया। आइए क्वेश्चन फिफ्टीन की ओर बढ़ते हैं। पृथ्वी के कुल भाग पर इकहत्तर परसेंट पानी है, इसमें सबसे अधिक मात्रा में पानी का कौन सा भाग है? कौन सा भाग सबसे अधिक होता है? मतलब पानी ज्यादा किसमें लिया गया है? महासागरों का पानी होता है कि नदियों का, झीलों का, कि भूमिगत जल का? ध्यान दीजिएगा, इकहत्तर परसेंट पानी में सबसे अधिक मात्रा में पानी जो है वो महासागर का होता है। यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर फर्स्ट क्या होगा? करेक्ट होगा। अधिक मात्रा में क्या होते हैं? तो महासागर फैले होते हैं, जिसको कह सकते हैं आप समुद्र के नाम से भी जाना जाता है, बहुत ज्यादा फैला होता है वो पानी का। आइए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर आपका सिक्सटीन देखिए, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। ओजोन परत की मोटाई किसमें नापी जाती है? वो किसमें नापते हैं ओजोन परत को? चौड़ाई में, फीट में, डॉप्सन में, मध्य मंडल। देखिए ओजोन परत की जब बात किया जाए तो मोटाई मापते हैं डाब में, डाब से हो गया डॉप्सन। जब भी बात कहा जाएगा ओजोन, ओजोन परत ओ डा, याद रखिएगा ओ डॉप्स, ओडॉप्स, याद रखिएगा क्या रखिएगा ओडॉप्स, ओ से ओजोन, डॉप्स से डॉप्सन। तो ऑप्शन नंबर थर्ड आपका हो जाएगा करेक्ट आंसर। पृथ्वी पर संचार सुविधा हेतु उपयुक्त परत या मंडल उपयोगी है। अब देखिए संचार का सुविधा जो है किस मंडल के तहत जो है उसको उपयोगी माना जाता है, ये बताना है। संचार सुविधा जो है कम्युनिकेशन का वो किस परत किस मंडल में उपयोग होता है। देखिएगा क्षोभ मंडल, क्षोभ मंडल देखिए सबसे निचली परत को कहा जाता है क्षोभ मंडल, जहां पे मनुष्य लोग रहते हैं क्षोभ मंडल। समताप मंडल जहां हवाई जहाज उड़ता है उसे समताप मंडल कहते हैं। आयन मंडल और मध्य मंडल, मध्य मंडल हो गया बीच में। अब संचार सुविधा कहाँ होगा? जहां पे आयन मंडल की बात कहा जाए तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर थर्ड आपका हो जाएगा करेक्ट आंसर। आइए हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर एटीन की ओर। आपका यूराल पर्वत अलग करते हैं, यूराल पर्वत जो है किसको अलग करता है? ध्यान दीजिएगा जब भी बात कहा जाए यूराल का तो यहाँ देखिएगा यू से कुछ होता है, यूरोप होता है, एक तो आपका यूरोप तो हो जाएगा। अब देखिए ऑप्शन नंबर फर्स्ट आपका है अफ्रीका और यूरोप, उत्तरी अमेरिका और दक्षिण अमेरिका।
अफ्रीका व एशिया, एशिया व यूरोप। अब ध्यान दीजिएगा, यूराल पर्वत जो अलग करता है वो यू से यूरोप तो हो जाएगा, और सबसे बड़ा जो आपका महाद्वीप है वो एशिया है। यूराल पर्वत अलग करते हैं, एशिया वह यूरोप को अलग करते हैं। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे फोर्थ क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। अगर बात किया जाए trick की तो इसको याद कर सकते हैं U U A, U U A, U से यूराल, यू से यूरोप और ए से एशिया। क्वेश्चन 19 के बढ़ते हैं। वायु में सर्वाधिक पाई जाने वाली गैस कौन सी है? मात्रा कौन सी पाई जाती है वायु में, हवा में? ऑक्सीजन, नाइट्रोजन, ओजोन, हाइड्रोजन। ये बहुत लोगों को पता इसका आंसर होगा, कभी एग्जाम पूछ दिया जाता है सर्वाधिक मात्रा में वायु में कौन सी गैस पाई जाती है। आपका देखिए करेक्ट आंसर हो जाएगा नाइट्रोजन। देखिए कुल 78% कितने पाई जाती है, ध्यान दीजिएगा 78% जो है वो वायु में नाइट्रोजन गैस पाई जाती है। अगर बात किया जाए ऑक्सीजन का तो 21% जो है वो यहाँ पे ऑक्सीजन पाया जाता है। अगर ये दोनों को कहा जाए तो 99% दोनों मिला के हो जाती है, और जो बचता है सो कहलाता है और भी गैस मिलके होती है, ओजोन, हाइड्रोजन, कार्बन डाइऑक्साइड सब मिलके 1% को मिलती है। तो मोस्ट आप लोग इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सर्वाधिक पाई जाने वाली गैस है तो आपका हो जाएगा नाइट्रोजन 78%, सेकंड में कहा जाए तो ऑक्सीजन 21%। आइए क्वेश्चन 20 के बढ़ते हैं। ग्लोबल वार्मिंग बढ़ाने में सबसे अधिक योगदान किसका है? कार्बन डाइऑक्साइड का, ग्रीन हाउस गैसें का, कार्बन मोनोऑक्साइड का, उपयुक्त सभी का। ग्लोबल वार्मिंग के बारे में बताते हैं, सबसे ज्यादा ग्लोबल वार्मिंग जो है बढ़ाने काम करता है वो हो जाएगा देखिए करेक्ट आंसर आपका ग्रीन हाउस गैसें जो है ग्लोबल वार्मिंग को बढ़ाने में काम करती है। ग्लोबल वार्मिंग बढ़ने से क्या होती है, ज्यादा गर्मी और बहुत उत्पत्ति जो है बहुत बहुत क्या है नुकसानदायक होता है लोगों को। सबसे अधिक योगदान किसका होता है तो ग्रीन हाउस गैसें का होता है। यहाँ पे आपका 20 क्वेश्चन कंप्लीट होता है Geography part नंबर थर्ड का। और भी हम नेक्स्ट टाइम में और भी वीडियो लेके आएंगे। अगर कोई तरह की वीडियो चाहिए तो आप, आप हमको कमेंट कर सकते हैं, आप हमको तो आपकी वीडियो हम बनाएंगे। वीडियो को लास्ट तक वॉच करने के लिए thank you और ओके।